नमस्कार, मैं Geetanjali Verma, assistant professor drawing and painting, S M M government girls college Bhilwara. पिछले वीडियो में हमने B.A.Part 3 के थ्योरी पेपर के लिए K.K.Hebbar को पढ़ा, उसका शेष भाग इस वीडियो में हम देखेंगे। उनकी कला शिक्षा और उनका कला के लिए योगदान हमने पिछले वीडियो में जाना। इस वीडियो में हम उनके चित्रों के बारे में जानेंगे, उनका क्या स्टाइल था और किस तरह के वे पेंटिंग्स किया करते थे। हेब्बर की कला में रंगों में कौतूहल भरी झलक दिखाई देती है। वे मानवा, उनकी मानवाकृतियाँ भी निर्दिष्ट और स्थिर पद्धति में हैं। हेब्बर की कला की महत्ता उपयोगिता की कसौटी पर वे अवलंबित रहे। वे फ्रेंच कलाकार गोगें और पॉल सेजा से अत्यधिक प्रभावित रहे। फिर भी उन्होंने भारतीय विषय व वातावरण का चित्रण किया। हालाँकि उनके जो स्टाइल था वो पाश्चात्य चित्रकारों से प्रभावित था, किंतु उसकी जो आत्मा थी वो भारतीय थी। उनके चित्रों के विषय में जनसाधारण के व मानवीय सौंदर्य के दर्शन होते हैं। जीवन का यह प्रभाव उनके चित्रों में निरंतर बना रहा। उनके चित्रों की प्रेरणा नगर के सुदूर किसी कोने में निवास करने वाले कामगारों से, जो जीवन निर्वाह हेतु साधारण कार्यों में जुटे रहते थे। यही कारण है कि उनकी कृतियों में इमारत बनाने वाले मजदूरों, किसानों, मछुआरों, फल बेचने वालों के दर्शन होते हैं। उत्सव नृत्य में घनीभूत एक प्राणता व सरलता से वे अन्वित न होने वाला दृश्यालेख है। उनके प्रमुख चित्रों के शीर्षक इस प्रकार हैं: प्रवाह, पर्वतधारा, श्रद्धा, अज्ञात की ओर, संगीत, होली, दीपावली, अजंता, मुर्गों की लड़ाई, माँ बेटी, श्रमिक, पनघट, यमुना पर, नरजीवन, सुनहरे लाल जाड़े की रात, विवाहोत्सव, दक्षिण भारत के हाट बाजार आदि। आपने सैकड़ों रेखाचित्र बनाए जिनमें मुर्गों की लड़ाई, धान कूटते हुए अच्छे उदाहरण हैं। इनके अलावा अनेकों चित्रों तथा रेखाचित्रों के कुछ एल्बम भी प्रकाशित हुए। इन, इन रेखाकृतियों में लयपूर्णता और नाटकीय गति का समावेश है। आपने विशेष रूप से नृत्य से संबंधित रेखा चित्र किए, जिनमें बेहद सुंदर लयात्मक रेखाएँ हैं और सीमित रेखाओं में बहुत सुंदर अंकन किया गया है। हेब्बर ने अपनी कला को हल्के, मध्यम तथा चटक रंगों के आलोक से समृद्ध बनाया। सपाट, आयताहीन विषय वस्तु के चित्रांकन में भारतीयता का अनुकरण निर्वाह रहा, लेकिन मातिस व ब्राक जैसे आधुनिक कलाकारों के काम से प्रभावित होने के बाद हैबर के चित्र भी छाया प्रकाश संयोजन से मुक्त हो गए। हैबर के प्रिय रंगों में लाल, गहरा भूरा, नीला, पीला व पीकॉक ब्लू रहे, जिनका प्रयोग वे अपने चित्रों में बहुतायत में करते रहे। प्रकाश व छाया संयोजन से मुक्त यह रंगवंद लय उनके चित्रों में प्रवाहित है। उनके चित्र रेखा चित्रों में काव्यात्मक लय अत्यंत प्रखर थी। जैसे जैसे इनकी कला अग्रसर होती रही वैसे वैसे इनकी रंग व रेखांकन पद्धति अत्यंत सुंदर, सुहावनी और सरल होती गई। उनकी कल्पना रंगों व आकारों पर अपना पूर्ण नियंत्रण रखती थी। उन्होंने रंगों के मनोवैज्ञानिक पक्ष को लेकर रंग विधान प्रस्तुत किए। अपनी कला सृजन यात्रा के दौरान आपको अनेकों पुरस्कार, सम्मान भी मिले। उनके मौलिक सृजन को सामाजिक मान्यता मिली। समयांतर से अनेकों छोटे बड़े पुरस्कार मिलते रहे, जिनमें 1941 में कलकत्ता ललित कला अकादमी का स्वर्ण पदक, उन्नीस में मुंबई आर्ट सोसाइटी का स्वर्ण पदक, भारत सरकार द्वारा पद्मश्री, पद्म भूषण की उपाधि से भी उन्हें सम्मानित किया गया। मैसूर यूनिवर्सिटी द्वारा उन्हें मानद उपाधि दी गई डॉक्टरेट की। 1955 में राष्ट्रीय ललित कला अकादमी पुरस्कार उन्हें प्राप्त हुआ। ललित कला अकादमी फेलोशिप भी उन्हें प्राप्त हुई और उनके कृतित्व पर व्यक्तित्व और कृतित्व पर एक मोनोग्राफ भी अकादमी द्वारा प्रकाशित किया गया। 1945 से उन्नीस सौ उनचास में आपने मुंबई में अपनी विशिष्ट कला प्रदर्शनी आयोजित की। आधुनिक कला का प्रतिनिधित्व करने वाले पेरिस के कला संग्रहालय में साधु नामक आपकी कलाकृति को प्रदर्शित किया गया, जिससे वहाँ के लोग अत्यंत प्रभावित हुए। उन्हें एशिया की महान कला परंपरा का संवाहक घोषित किया गया। उन्नीस सौ इक्यावन में पेरिस की एक कला प्रदर्शनी में भी आपने भाग लिया, जहाँ पिकासो, रोजर, लेजर आदि महान कलाकारों से आपकी भेंट हुई। यूरोप के अन्य देशों में भी आपकी कला की प्रशंसा हुई।
1996 में 26 मार्च को आपका देहावसान हो गया। आपके कुछ विशिष्ट चित्रों का संग्रह इस वीडियो में है। रिक्शा पुलर, स्वीपर्स, चूँकि आपका, आपकी जो शैली थी उसमें आपने विषयों में साधारण जनजीवन को चुना और वो आपके आकर्षण का केंद्र बने और आपने जनता के सामने भी उसे प्रस्तुत किया। अनटाइटल्ड फिश एक स्केच है अनटाइटल्ड, एक अनटाइटल्ड चित्र जिसमें ढोल बजाते हुए एक व्यक्ति बनाया है और आसपास कुछ लोग और हैं। एक अन्य चित्र विक्टिम्स, जिसमें इनके मनोभावों को अच्छे से देखा जा सकता है। एक अन्य चित्र जिसमें दो महिलाएँ आपस में बातचीत करती हुई नजर आ रही हैं। अनटाइटल्ड है यह चित्र। रेखा चित्रों में आपके विशिष्ट प्रभावपूर्ण रेखाएँ होती थी। एक देख सकते हैं हम लोग, सीमित रेखाओं में आपने रेखांकन किया और बेहद सुंदर और लयात्मक बन पड़ा है ये। नृत्य करते हुए युगल। आपने विशेष रूप से जो रेखा चित्र बनाए उनमें नृत्य से संबंधित रेखांकन अधिक किया और इसके लिए आप लाइव स्केचेस करते थे। जहाँ जहाँ इस तरह के कार्यक्रम होते थे वहाँ आप जा कर के उनका लाइव स्केच किया करते थे और शायद इसी वजह से बहुत सुंदर रेखाएँ आप बना पाए आप और उन पर पूरा आपका अधिकार था। इस तरह से हमने K.K. Hebbar के महत्वपूर्ण कार्यों को देखा और जाना और उनके जीवन के बारे में अध्ययन किया। धन्यवाद।